हरियो मित्रो, आज का हिंदू बंचा, दिनांग 25 सितंबर 2022, दिन रविवार, आश्विन मास, गुजरा तेवा महराष्टर में भादर पर, कृष्ण पक्ष, अमा वस्याति थी, 26 सितंबर परातः 3 बचकर 23 मिनिट तक ततपश्यात परतिपदा, उत्रा फालगोनी नक्षतर 26 सितंबर परातः 5 बचकर 25 मिनिट तक ततपश्यात हस्त, शुबियो, सुबह 9 बचकर 6 मिनिट तक ततपश्या शुकल, राहुकल, शाम 5 बचकर 3 मिनिट से 6 बचकर 33 मिनिट तक, सूर्योदय 6 बचकर 39 मिनिट पर, एवां सूर्यास्त 6 बचकर 33 मिन 23 मिनट तक दिशिता मूर्थ 12 बाच कर 7 मिनट से 12 बाच कर 25 मिनट कर व्रत पर्व विवरण च token रचिवालियर दशी सर्वपित्री अमवस्या का श्राद अमवस्या श्राद और व्रथ के दिल इस्तρι सहवास तता ते स्ञत हर तेल कहाना और लगाने निशिद है सर्वा पित्रि अमा वस्या 25 सितंबर प्राताह 3.12 मिनिट से 26 सितंबर प्राताह 3.20 मिनिट तक है जिन पित्रों की शरीड छूटने की तिथी याद नहीं हो उनके निमेत शरात, तर्पन, दान, आधी सर्वा पित्रि अमा वस्या को किया जाता है अमावस्या विशेश जो वेक्ति अमावस्या को दूसरे का अन्न खाता है उसका महीने भरका किया हूँ अपुन ने दूसरे को मिल जाता है इसकंद पुराण प्रवास खड़ इस दिन पेड़ पौदों से फूल पत्ते तिन के आदी नहीं तोड़ने चाहिए इससे ब्रह्म हत्या का पाप लगता है विश्नु कुराण इस दिन खेती का काम न करें न मजदूर से कराएं अमावस्या के दिन श्रीमत भगवत गीता का साथवध है पढ़ें और उस पाठ का पुन्य अपने पितरों को अरपढ़ करें सूरे को अरगे दे और प्राठर करें आज जो मैंने पाठ किया मेरे घर में जो गुजर गए है उनको उसका पुन्य मिल जा है इससे उनका अशीरवाद हमें मिलेगा और घर में सुबसंपत्ती बढ़ेगी गरीबी भगाने का शास्त्री ओपर गरीबी है बरकत नहीं है बेरोजगारी ने गला घोटा है तो फिक्र ना करो हरमावसय को घर में एक छोटा सा आहोती प्रेयोग करो जिसकी सामगरी है काले तिल, जो, चावन, गाय कागी, चंदन पाउडर, गूगल, गोड, देशी कपूर, एवं गोचंदन या कंड़ा गोचंदन या कंड़े को किसी बरतन में डाल कर हावन गुंड बना ले फिर उपरोक्त आठ वस्टों के मिश्रण से तैयार सामगरी से गर के सभी सदस से एकत्रित होकर नीचे दिये गए मंतरों से पाँच आहोती दि आहोती के मंतर हैं मंतर डिस्क्रिप्शन में दिये गए हैं इस प्रयोक से थोड़े ही दिनों में स्वास्त समरित और मन की प्रसनता दिखाई देगी पुझ बापुझ रविवार विशेश इस दिन इस्तरी सहवास तता तिल का तेल खाना और लगाना निशिद है ब्रहम वेवर्थ कुराण ब्रहम खंड और इस दिन मसूर की दाल, अदरक और लाल रंका साग नहीं खाना चाहिए ब्रहम वेवर्थ कुराण शिरी कृष्न खंड इस दिन कासे के पातर में भूझ नहीं करना चाहिए यह सूरे देव का दिन है इस दिन छोर, बाल काटना वा दाड़ी बनवाना कराने से धन, गुद्धी और धर्मी की छती होती है रविवार को आवले का सेवा नहीं करना चाहिए इस दिन बिलो रक्ष का पूजन करना चाहिए इसका नपुराण में बताया गया है, इससे ब्रह्म हत्या आदी महा पाम भी नश्ट होते है इस दिन पीपल के पेड़ का सपर्च करना निशेद है और तुलसी का पत्ता तोड़ना भी वर्जित है अर्यू